ये दुनिया का सबसे फास्ट हैंड जूसर तो आप लोग दो सो तीन सो रुपाय ओला ये वाला हैंड जूसर ट्राय किया होगा भाई मेंगज लगती है कच्छा भी होता है इस कमफर्ट भी होता है टाइम भी जादा लेता है और स्टाफाई करने में भाई अगर महाल खाब ह जाते हैं जब जालिमेस तो जाते हैं थे ररेस स्युस्था और अच्छा घालन में अचा के लगता है भी तो अर्दना कमफर्ट नहीं कौ करते हैं जो इक हो Watch सबसे कम और यह काANS ऐहानी कि फचनलोजी पे जरनी की कि जूझे ऐनिक जोस बनेगा वह किसी भी एरेक्टिस जूसर की तुलना में ज्याजा हेल्दी होगा और ये मस्टीन सबसे फास्त तरीकेस जूस बनाती है इससे दोना बहुत आसान है और कच्रा भी सबसे कम फैलाती है चलिए टेस करते हैं अपने इस हैंड प्रेस जूसर को क्या है तो यहां पर कैसे में को समझ बनाता कि में पता तो यहां पर हम लों के सबस्तर अंतर जांगे कि एक कि अधिऑ करेंगे कि एक ग्राम जूस निकला ठीक है ताकि एफिसेंसी पड़ा चल पाए हमने कुछी सेकंड में काट लिया अब बनाते हैं जूस आप उपर मैं पहली बाद बना रहा हूं अंकल जी का एक्सप्रेंस जादा है और यह पहला कि यहां पर मैं आपको चीज बोलना चाहूंगा इसमें जूस मनाते वक्त एक बात का हमेशा धान के कभी भी हाथ इसके बीच में ना लाएं आपको चोट लग सकती है आपका हाथ कट सकता है और भाई फाइंगली इस टॉप एक्जैक्ट चार में मैंने पूरी तरीके दे किन्नों का जूस निकाल लिया अगर एक्सप्रेंस होता तो सच में तीमिट ही लगता मुझे भाई सब यहां पर धान अगना हमने किसी भी सानेत्री का छिलका नहीं चिला है तो छिलका चिलने पूरा पूरा टाइम बच गया और सिर्फ चार में कम्प्लीट एक किलो और इंस का जूस आप निकाल सकते हैं और आप यह देखो इसके अंदर जहासा भी जूस नहीं बचा है एक एक और अंदर से पूरी तरीके से खाली हो गए है और कोई भी बीज नहीं पिसा है इस वाल किलो में वहां के जलते हैं 600 तक हम पहुंच सकते हैं अगर और मेहनत करें तो चार मिया की मेहनत कफल अहाहा क्या मस्त लग लगा है कैसे करें रिखते हैं है 100% और जो कोई भी बीज नहीं पिसा है मज आगया एक दम फ्रिस यहां पर हमाना ना आसा है इसका वेट है पांच सो असी ग्राम के आप सपास अब आनास के जूस बनाने में भी मशीन काफी यदा स्पेसल है कितनी स्पेसल है जानते हैं उन्हीं अंकल जी की लैंग्विज में उनसे ही पूसर इस मशीन में केवल स्लाइश टुकड़ा करना आपको किसी भी शेम में आप इसमें स्ला हम यह आनास का जूस बनाने में कितना टाइम लगेगा तो टाइम स्टार्ट करते हैं स्टार्ट कि मुझे को ना काट दिया तो यहां पर सिर्फ साड़े तीन मिनट में हमने आदा किलो अनानास का जूस निकाल लिया और भाई साब यह एक दम फ्रेस फ्रेस अनानास का जूस जिसका वेट है तीन सो छीएता ग्राम तो यहां पर लग बग पैंसट परसंट जूस निकालने में अम लग सक्सेस्फुल हुए हैं एक अनास से तो मसीन चेकरते हैं अनार के साथ लिगन जानते हैं अनार में किस तरीके से मसीन ख तो सर आप उतने ही साथ में आप इस मिशीन में सर फाइव के जी निकाल दो गया और वर्ल्ड का पैला जूसर बना सा इसमें अप भीना दाना निकाले अप घर पे अनार कर रूस रेडी कर दो कि वीस पीसाएगं सर चोटे चोटे बीस को मिशीन निकाल दें सर तो यहां पर यहां पर हमने चाहिए कर दिया है और देखते हैं एक किलो अनार आप देख लोल लग बड़े कि आनार है यहां पर हमारे पास कितना ताम लगता है जूस बनाने में पूर का पूर तो यहां पर हमें समय लगा करें टीर मीनट के आसपास एक किलोना का जूस निकालने में और कितना गच्रा हुआ यह आप यहां पर मौलम चल रहा होगा मसीन को तो यह भी आपको साफ करना पड़ सकता है तो यह है इसका एक पॉइंट तो यहां पर एक किलो अनार में मिला है हमें वाव करीब 440 ग्राम जूस अरे चाहसो सिर्स 24 परंट की एक हो सकता है आप लोग निकालना बताना आप जिस तरी के निकलते हैं तो कितना परसंट निकलता है अनार कर जूस और बात करें छिलकों कि काफी हद तक जूस निकल आया है देखके तो लग रहा है है एक आधे दाने रह गये हैं यह दिखूं किसी अनार में तो यहां पर 1 kilo मुसंबी है लग यहां तो इसका भी टाइम निकाल दें जूस निकाल दें कितना निकल लेगा तो टाइम स्टार्ट नाओ बाइस साह मुसंबी अच्छी नहीं है जूस कम निकल पहले बता दे रहा हूं क्या चुकटि यूसमी हम बलती है कि है सुन्दा सुन्दा उठाली है हमको वो सुन्दा के लेख के लिए हमको उसका कला देख कोई बात लेए बहुत ही कम जूस निकला है मैं तो तॉलने भी नहीं वाला देख लो मैं मुसमी देखके लेना मैंने सिर्फ सुन्दा के चक्कर में फसके सुन्दा मुसमी ले ली तो सुन्दरी रहे गए जूस नहीं निकला आप लोग जब मुसमी ध्यान रखना ज्यादा जूस वाली है ठीक है तो मैं मसीन काफी अच्छी है मैंने 200 कि लिए लेकिन सर्जस करूंगा तो इनकी ले ले इनकी डिटेल्स मेरे दूंगा या फिर मैं में 26 वाली की दूंगा उसकी आप ले सकते हैं उसकी काफी ज़्यादा अच्छी है तो इस तरीके से इस मशीन ने सक्सेस्फुली बहुत ही तीजी से फॉलो कि जूस बनाए हाँ आप ग सर आप सर इसको उल्टा करके क्लोगवाइज करों तो सर यह पाड़ बाहर पानी में सर डिप करने मिशीन आपकी वाश जैसे आप एक गिलास को वाश करते हैं एक गिलास के बनावर सर मिशीन को वाश करना सर तो भाई अगर आपको यह जूसर पसंद आया हो तो इस वरी कर अगर बनता है और जादा से ज़्यादा लोगों तक से करो तकि वो लोग भी जान पाए कि कुछ ऐसा जूसर ब्लाता है जिस्ते हम बहुत आपको असानी जूस बना सकते हैं और अगर आपको सवाल कमेंट में जोसर पूच लेना तो इसमें परी बस दोना क्या क्या पाब है कर दो कर दो मुठादा जो कर दो कर कर दो कि दो हमा असानी जूसर आपको सवाल कर दो उसे कर दो हमांगर उसी है।